Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको टू थ्री ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी अम्ब्रेला स्टाइल में, angrakha style में फ़्रॉक बनाना सिखा रहे हैं, जिसमें हमने वन मीटर फ़्रॉक के लिए फैब्रिक लिया है और आधा मीटर frill के लिए फैब्रिक लिया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये हमने दो पीस ले लिए हैं, जिसकी लेंथ टेन इंच है और चौड़ाई में ये फोर्टीन इंच है। इसको हम ऐसे डबल करते हुए रख लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई हैं। Five inch, four point five inch हमें शोल्डर रखना है इसका और आर्म होल की लेंथ हमें इसकी फाइव इंच रखनी है। यहाँ से हम इसको चकोर कर लेते हैं और आर्म होल में गोलाई कर लेते हैं। नेक की चौड़ाई यहाँ पर हमें टू इंच रखनी है और लेंथ में भी इसको टू इंच रखना है। अब हम इसमें गोलाई कर लेते हैं। बैक साइड का नेक हम इसमें कम बनाएंगे और फ्रंट साइड का ज़्यादा बनाएंगे। यहाँ से हम आधी इंच फिटिंग का निशान लगा लेते हैं और इस निशान को ऊपर तक मिला देते हैं। यहाँ से भी हमें आधा इंच का निशान लगाना है और इस साइड से गोलाई इसमें कर देनी है। फ्रेंड्स, इस दोनों निशानों से जो हम लगा रहे हैं और हमने कटिंग की है, इनसे फ़्रॉक की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। शोल्डर हम हल्का सा ढालदार कटिंग कर लेते हैं क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं, इससे फ़्रॉक की फिटिंग अच्छी आती है। ये देखिए दोनों पीस यहाँ पर हमारे कट चुके हैं। अब एक पीस को हम इसमें से अलग कर देते हैं और एक पीस में से हम थ्री इंच का निशान लगा देते हैं और नेक इसका कट कर लेते हैं, जिससे बेबी को पहनाने में परेशानी ना हो। यहाँ पे ये हमने स्ट्रिप ली है जिसकी चौड़ाई टू इंच है और लेंथ में ये फोर इंच है। थ्री इंच हम इस पर कट कर लेते हैं। ये फ्रंट साइड का हमारा नेक है, इसको हम वन पॉइंट फाइव इंच और एक्स्ट्रा बढ़ा देते हैं। अब इसका आर्म होल भी हम हल्का सा गहराई वाला कर लेते हैं। नेक की हमें ऐसे करते हुए इसमें कटिंग कर देनी है जहाँ पर हमने निशान लगाया है। आर्म होल की भी हम कट कर देते हैं ताकि इसकी शेप अच्छी आए। ये हमारा फ्रंट योक का पीस कट कर तैयार हो गया है। यहाँ पर ये हमने दो पीस ले लिए हैं जिसकी लेंथ ट्वेंटी वन इंच है और चौड़ाई भी इसकी ट्वेंटी वन इंच है। हम इसको ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई हैं। अब हम अपना योक लेते हैं और योक को यहाँ पर रखकर इसमें योक के बराबर सेम निशान लगा लेते हैं। अब हम इसकी लेंथ माप लेते हैं। टोटल लेंथ इसकी ट्वेंटी वन इंच है, तो सब जगह से हमें ट्वेंटी वन इंच पर ही निशान लगा लेना है। अब इन निशानों को हम मिला देते हैं। इससे हमारी फ़्रॉक की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है, कहीं से भी फ़्रॉक हमारी लटकती नहीं है। ऊपर की साइड से भी हम इसको कट कर लेते हैं। ये हमारे दोनों घेर के पीस कट कर तैयार हो गए हैं और ये हमारा योक कट गया है।
अब हमें इसमें से एक पीस अलग कर देना है और यहाँ से ऊपर की साइड से हमें 3.5 इंच का निशान लगा लेना है और नीचे की साइड से हमें इसमें 10 इंच का निशान लगा लेना है। अब इन दोनों निशानों को हम मिला देते हैं, इसको हम कट कर लेते हैं। ये यहाँ पर हमने एक पीस लिया है कली के लिए जिसकी चौड़ाई 6 इंच है और लेंथ में हम इसके बराबर इसको ले लेते हैं 13 इंच। अब यहाँ पर इसके सेंटर में हम निशान लगा लेते हैं और दोनों साइड से वी शेप करके इसमें निशान लगा लेते हैं। बीच से सेंटर में से ऊपर की साइड कली पर से हमें आधा इंच इसको छोड़ देना है सिलाई में आने के लिए। अब हम दोनों निशानों को कटिंग कर लेते हैं। ये दोनों निशान यहाँ पर हमने कटिंग कर लिए हैं। ये हमारी कली बन गई है। अब कली को हम ऐसे करते हुए डबल कर लेते हैं और यहाँ से हल्की सी गोलाई इसमें हम कर देते हैं। ये हमारी कली बन गई है। इसको हमें घेर में ऐसे करते हुए यहाँ पर रख कर लगा लेना है। ये फ्रील के लिए हमने 4 पट्टियाँ ली हैं जिसकी चौड़ाई 2 इंच है और लेंथ में ये जितना पूरा अर्ज होता है इतनी है 42 इंच। इसको हमें दोनों साइड से फोल्ड करना है और इसका फ्रील हमें तैयार करना है। ये देखिए ऐसे करते हुए हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। दूसरी साइड से भी ऐसे ही हमें इसको फोल्ड करना है। दो सभी पट्टियों को हमें एक साथ जोड़ लेना है। ये यहाँ पर रेब की हमने पाइपिंग ली है आर्म होल में लगाने के लिए। फ्रेंड्स, पाइपिंग हमारी फुल रेब की होनी चाहिए। ये 1 इंच की हमने नेक में लगाने के लिए पाइपिंग ली है। यहाँ पर ये हमारा बैक नेक है। इस पट्टी को हम ऐसे रखते हैं यहाँ पर और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। बीच में हम हल्का सा इसमें कट लगा लेते हैं। अब सभी फैब्रिक इस पट्टी के नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई हम लगा लेते हैं। ये देखिए हमने किनारे पर एक सिलाई लगा ली है। अब इसको अंदर की साइड को हम फोल्ड कर देते हैं। नीचे की साइड से हमें इसको चकोर कर देना है। ऐसे करते हुए हम अपनी पट्टी को लगा लेते हैं जिससे इसकी शेप भी बहुत ज़्यादा प्यारी आती है। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी पट्टी लग चुकी है। अब ये हमने फ्रिल अपने एक साथ जोड़ लिए हैं। ये सबसे पहले हमने एक फ्रिल लिया है अपना ऊपर के योग में लगाने के लिए और इसको हम फोल्ड कर लेते हैं। दोनों साइड से हमें इसकी बारीक सी किनारी फोल्ड करनी है। अगर आप इस पर पीकू कराना चाहें तो पीकू भी करा सकती हैं। दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही इसको बारीक सा फोल्ड कर लेते हैं।
पूरा फ्रिल हमने अपना फोल्ड कर लिया है। अब इसके बीच सेंटर में बिल्कुल हम हल्की हल्की सी चुन्नटें इसमें डाल लेते हैं। फ्रेंड्स, ये फ्रॉक बनकर बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है। एक बार आप भी इसको अपनी बेबी के लिए ट्राई करें। ये देखिए कितनी प्यारी सी हमारी ये फ्रिल भरकर तैयार हो गया है। आपसे इस तरह की चुन्नटें नहीं डलती हों तो आप धागे से भी चुन्नटें डाल सकते हैं। यहाँ पर हमें 3.5 इंच का निशान लगा लेना है और शोल्डर के बिल्कुल सेंटर में इस निशान को मिला लेना है, लगाना है और ऊपर के निशान को ऐसे करते हुए नीचे तक इसको मिला देना है। ये देखिए, ये निशान यहाँ पर हमने लगा दिया है। अब हमने जो अपना फ्रिल लिया है, इस फ्रिल को हम ऐसे करते हुए पहले सेट कर देते हैं बिल्कुल बीच सेंटर में। अब यहाँ पर जिस सिलाई से हमने चुन्नटें इसमें डाली हैं बिल्कुल सेंटर में, उसी सिलाई के ऊपर इस फ्रिल में हम और चुन्नटें और चुन्नटें इसमें डाल देते हैं। फ्रिल को हमें सेट करते रहना है और फ्रिल के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए हमारा फ्रिल यहाँ पर लगकर तैयार हो गया है। कितनी प्यारी सी इसकी शेप आई है। एक्स्ट्रा फ्रिल को हम कट कर देते हैं और यहाँ पर इसमें सिलाई लगा देते हैं। नीचे की साइड से भी हमने इसको सेट कर दिया। अब दोनों शोल्डर हम एक साथ मिला लेते हैं और उसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रंट शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे हम आर्म होल में पाइपिंग या नेक में पाइपिंग या स्लीव्स लगाते हैं तो ये हमारे साइड से उधड़ते नहीं हैं। ये हमने एक पट्टी ली है, पट्टी को हमें इस पर यहाँ पर रख देना है और हल्के हल्के से इसको खींचते हुए सिलाई लगा देनी है। फ्रेंड्स, हम इसमें थोड़ी चौड़ी सी करके पाइपिंग लगाएंगे, जिससे ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। एक्स्ट्रा फैब्रिक हम इसका कट कर देते हैं और अंदर की साइड पाइपिंग को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई हम लगा लेते हैं। दूसरे आर्म होल में भी हमें ऐसे ही सिलाई लगानी है। इस पाइपिंग के नीचे की साइड हम अंदर की सिलाई दाब देते हैं। ये देखिए कितनी प्यारी सी हमारी ये पाइपिंग बनकर तैयार हो गई है। इस साइड भी हम पाइपिंग दूसरे आर्म होल में भी ऐसे ही लगा ली है। ये नेक की हमारी पट्टी है जिसको हम ढीले ढीले छोड़ते हुए लगाते हैं, क्योंकि इसको हमें अंदर की साइड को फोल्ड करना है। ये देखिए हमने पट्टी को लगा दिया है। अब हमें इसमें हल्के हल्के से कट लगा लेने हैं, जिससे ये कट्टी पट्टी मोड़ने में अंदर की साइड को परेशानी नहीं होती है। अब हमें इसको अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देनी है।
फ्रेंड्स, इस तरीके से आप पट्टी लगाएंगी तो आपकी पट्टी की शेप बहुत ज़्यादा प्यारी आएगी। अब इसका अंदर की साइड का कपड़ा हम एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देते हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब इसको अंदर की साइड को फोल्ड कर देना है और इसके ऊपर किनारे पर हमें एक सिलाई लगा देनी है। ये देखिए हमारी कितनी प्यारी सी ये पट्टी और पाइपिंग लगकर तैयार हो गई है। ये नीचे की साइड की घेरे की कली है, इसको हम ऐसे रख लेते हैं। कली लगाते समय हमें कोई से भी फैब्रिक को खींचना नहीं है, दोनों को सेम बराबर रखना है। अब इसकी साइड सब साइड में करते हुए इस पर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये हमारी कली बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाती है। ये देखिए कली हमारी कितनी अच्छी तरीके से ये सेट हो गई है। अब दूसरा पीस भी हमें यहाँ पर लेना है और इसमें भी ऐसे ही हमें कली को लगा देना है। अब सब फैब्रिक हमें दूसरी साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर सिलाई लगा देनी है। इससे हमारी दोनों कलियाँ बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाती हैं। अब हमें योग और घेर एक साथ जोड़ लेना है। ये देखिए हमारा frill और कली दोनों एक साथ बैठ गए हैं। ये देखिए यहाँ से कली हमारी frill के नीचे से ही ये आ रही है। दूसरा घेर भी हम अपना जोड़कर तैयार कर लेते हैं। दोनों घेर हमारे जुड़ गए हैं। ये देखिए कितनी प्यारी सी ये कली आ रही है। अब हम अपने frill को जो एक्स्ट्रा बचे हुए हों उनको सबको एक साथ जोड़ लेते हैं और उसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। ऐसे करते हुए हमें इसको किनारी को फोल्ड कर लेना है बारीक सा। फ्रेंड्स, ये छोटा सा frill हमने जो हमारे ऊपर योग में से बच गया है frill लगाने के बाद, वो भी हमें इसमें इसी के साथ जोड़ देना है। दूसरी साइड से भी हमें इसको बारीक सा ऐसे ही फोल्ड कर देना है।
ये देखिए frill हमारा फोल्ड होकर तैयार हो गया है। ये हमने यहाँ पर चुन्नटों को बीच सेंटर में ऐसे डाल देना है जैसे चुन्नटें हमने योग पर डालकर तैयार की हैं। ऐसे ही हमें इसमें भी पूरे frill में अपने चुन्नटें डालकर इसको तैयार करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, frill हमारा तैयार हो गया है। ऐसे ही पूरा frill हमें तैयार करना है। फ्रॉक में हम साइड की फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं, क्योंकि साइड की फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद ही हमें इसमें frill लगाना है। इस साइड भी हम इसमें ऐसे ही सिलाई लगाकर तैयार कर लेते हैं। अब हमें इसको यहाँ पर रखना है। ये देखिए ऐसे frill को सेट करते हुए हमें पूरे घेरे पर अपने frill को लगाकर तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, ये फ्रॉक बनकर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है और बहुत आसानी से आप इसको घर पर ही बना सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप हमने वीडियो में आपको बताया है। ये देखिए frill हमारा लगकर कितना प्यारा सा लग रहा है। हमने पूरे घेरे पर अपने frill लगाकर तैयार कर लिया है। आर्म होल की शेप भी आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी आ रही है और frill भी इसका कितना प्यारा सा लग रहा है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।